करेंगे Australia women's T twenty Big Bash League जो खेला जाएगा एम एस वोमेंस और एम आर वोमेंस का बीच कल दोपहर बारह बज के चालीस मिनट पी एम में, यानी बारह बज के चालीस मिनट में खेले जाने वाले मैच में कौन सा टीम जीतेगा और कौन सा टीम हारेगा, पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, बैटिंग पिच है या बॉलिंग पिच, अगर बैटिंग पिच है जो फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करेगा कितने एवरेज बना सकता है, अगर बॉलिंग पिच है जो फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करेगा वो कितने विकेट ले सकता है, फर्स्ट इनिंग में कितने विकेट गिर सकता है, फर्स्ट इनिंग में कितने रन बन सकता है, फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करने वाला टीम जीतेगा या फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करने वाला टीम जीतेगा, और दोनों टीम में से स्ट्रॉन्ग कौन सा टीम है, सारा बात इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। बी डॉट बिना स्किप किए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। अगर वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। यहाँ पर आ जाते हैं बैट्समैन सेक्शन, यहाँ पर विकेट कीपर सेक्शन। देखिए मैंने आज के मैच में डायरेक्ट कह देता हूँ, जो जो इम्पोर्टेंट विकेट कीपर आता है मैं उनके बारे में बता देता हूँ, ताकि इसलिए बता देता हूँ मैं टेलीग्राम पर एक्टिव नहीं रहता हूँ। जब मैं टेलीग्राम पर एक्टिव रहूँगा तब जाकर टीम आपको मिल जाएगा। अगर मैं टेलीग्राम पर एक्टिव नहीं हूँ इसलिए मेरा वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना पड़ेगा, तब जाकर आप एक अच्छे टीम क्रिएट कर सकते हो, एक अच्छी टीम बना सकते हो, जो कि आपको 10% से लेकर 100% तक आने का संभावना हो सकता है। चलिए विकेट कीपर सेक्शन में यहाँ पर जेडल, जिनका सिलेक्शन परसेंट उनहत्तर हो गया है और रिसेंट के मैच के अनुसार देखा जाए खास फॉर्म नहीं है। और इसके बाद एक केतन, इनका भी रिकॉर्ड सिलेक्शन परसेंट कम है और ये भी खास प्रदर्शन नहीं किया है। एडवर्ड, ये तीन विकेट कीपर को खेलने का चांस है। इन तीन विकेट कीपर में से तीनों का रिकॉर्ड बराबर है। तीनों में से टॉस होने के बाद किसी एक पर ट्राई कर सकते हैं। ये बात ज़रूरी नहीं है जिनका सिलेक्शन परसेंट हाई हो उसे अपनी टीम में शामिल करना होगा। आप इन तीनों में से किसी को ट्राई कर सकते हैं। हालांकि मैं इन तीनों में से बीच वाले को एक को ट्राई किया हूँ। हालांकि M S women's strong team है और एम आर भी कमज़ोर टीम नहीं है। दोनों को जीतने का चांस चालीस और साठ परसेंट का रह सकता है। यानी दोनों पांच मुकाबले खेले हैं, पांच में तीन दो का कॉम्बिनेशन है। पांच मुकाबले में एम एस वोमेन जो है तीन जीते हैं, एम आर वोमेन जो है दो जीते हैं। खास अंतराल नहीं है रिसेंट के फॉर्म में। अब चलिए बैट्समैन में आ जाते हैं। बैट्समैन में एम मॉर्गन रिकॉर्ड काफ़ी अच्छे हैं, सिलेक्शन परसेंट लो हो गया है और बैट्समैन की दृष्टि से काफ़ी अच्छे खासे बैट्समैन हैं। आप एक टीम में कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी भी ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पर बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट का। पिच रिपोर्ट जो है बैटिंग पिच है, गुड फॉर स्पिनर, यानी पेसर को पैसा यहाँ पर स्पिनर विकेट निकालता है। एवरेज स्कोर एक सौ उन्नीस है। यहाँ पर वेन्यू जो है Melbourne cricket ground M C G Melbourne में खेला जाएगा, जो कि ऑस्ट्रेलिया में ही खेला जाएगा। ऑस्ट्रेलिया का मैच में खेले जाने वाले मैच में स्पिनर और पेसर को बराबर सपोर्ट मिलता है। एक बात और जान लीजिए, इस मैच में बारिश का भी संभावना हो सकता है, मैच रद्द भी हो सकता है और मैच पूरा भी हो सकता है। अगर फर्स्ट इनिंग में बैटिंग कर कर मैच सेकंड इनिंग में बॉलिंग करने बैटिंग करने वाले को थोड़ा स्थिति डाउन दिखाई देगा। यहाँ पर देखिए, जो टीम पहले बैटिंग करेगा उसे टीम से अपने बैट्समैन और बॉलर को ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पर एस का रिकॉर्ड ठीक ठाक है, ओपनिंग के साथ साथ अच्छे खासे बॉलर है, ठीक ठाक प्रदर्शन करने की उम्मीद लगा सकते हैं। टी वाइडर ठीक ठाक है, हैंग कोरन ठीक ठाक है। आपको मन में सवाल उत्पन्न होगा, भाई जब यहाँ पर <coughs> बैलेंस अब मेरे हिसाब से है तो बैट्समैन को मैं चार क्यों लिया हूँ, इनके भी रीज़न बताता हूँ। देखिए, इन चारों का रिकॉर्ड अच्छे हैं, खास ही खास अनुभवी और टैलेंटी बंदे हैं। कभी भी पर टाइम ये तो बॉलिंग भी कर लेता है, जिसके कारण अगर बैटिंग से फ्लॉप हुआ तो बॉलिंग से आपको अच्छे खासे पॉइंट दे सकता है। अगर उसे नहीं लेना चाहते हैं एम ए उनको, अगर आप ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम बनाना चाहते हैं तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब यहाँ पर एक और है, ये पाँच छः नंबर में, लेकिन बैट्समैन की दृष्टि से अच्छा है, कभी भी लंबे स्कोर खेल सकता है। इन सब में से मैं अभी फ़िलहाल के लिए चार को लिया हूँ। अब यहाँ पर चार को लिया हूँ, उसके बाद आ जाता हूँ बैट्समैन ओलंडर में। अहमद भले ये अच्छे प्रदर्शन करे या ना करे, फिर भी मैं अपनी टीम में इसे शामिल करूँगा। क्यों करूँगा? क्योंकि वेस्ट इंडीज़ का एक लौता ओलंडर है, ओपनिंग करता है, बैटिंग और बॉलिंग कभी दोनों से पॉइंट दे सकता है और विकेट भी निकाल सकता है। लेकिन रिसेंट के फॉर्म इसका भी अच्छे हैं, सिलेक्शन परसेंट हाई हो गया, एक मैच में तो फ्लॉप्स हुआ है, लेकिन ठीक ठाक प्रदर्शन इनमें से लगा सकते हैं। एल रन को ठीक ठाक रहेगा, एक कैच सबको अच्छे बॉलर है। यहाँ एम ग्रेन को ठीक ठाक प्रदर्शन है। यहाँ पर इन्वार्टेंट जो है के खातून, ये पाँचों ऑलराउंडर आप अपनी टीम में ज़रूर रखिएगा। क्यों रखिएगा, इनका रीज़न क्या है? मैं अभी डेमो के लिए टीम बनाता हूँ और मैं सब सेफ टीम बनाता हूँ तो कैप्टन रिस्क देता हूँ और वाइस कैप्टन रिस्क देता हूँ। अगर मैं प्लेयर पर रिस्क लेता हूँ तो एक कैप्टन सेव देता हूँ, वाइस कैप्टन पर रिस्क लेता हूँ। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं बॉलर सेक्शन में। एस डेल को मैं अपनी टीम में बॉलिंग में दिया हूँ, काफ़ी अच्छे खासा बॉलर है, कभी भी लंबे स्कोर करने का संभावना इनसे लगा सकते हैं, रख सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने विकेट कीपर सेक्शन से एक लिया हूँ और बैट्समैन में मैं चार लिया हूँ। अभी फ़िलहाल के लिए डेमो के लिए मैं बैट्समैन में चार लिया हूँ, ऑलराउंडर में पाँच लिया हूँ और बॉलर में एक लिया हूँ। और नेक्स्ट करता हूँ और नेक्स्ट करने के बाद देखिए आपको यहाँ पर आ जाता है कैप्टन और वाइस कैप्टन के चूज करने का ऑप्शन। आप यहाँ पर आप कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे रखें जिनका सिलेक्शन परसेंट काफ़ी हाई है और कैप्टन और वाइस कैप्टन उसे हाई है, हर कोई उसके साथ जाएगा। लेकिन मैं हर मैच में कहता हूँ अगर आप कैप्टन सेव देते हैं तो वाइस कैप्टन पर रिस्क लीजिए, अगर आप वाइस कैप्टन सेव देते हैं तो कैप्टन पर ज़रूर रिस्क लीजिए। देखिए मैंने अपनी टीम में कैप्टन के रूम में इसे ट्राई करूँगा। क्यों करूँगा? ये दो नंबर में बैटिंग करने आएगा, अगर चल गया तो अच्छे इनिंग खेल सकता है, अगर फ्लॉप्स हो गया तो मेरा कैप्टन गया और मेरा वाइस कैप्टन भी फ्लॉप्स हो जाता है तो फिर भी मेरा एंट्री फीस वापस आ जाता है। मैं आपको हमेशा बता देता हूँ, मेरे टीम को पूरा वीडियो देखने के बाद ही टीम बनाइए, क्योंकि मैं टेलीग्राम पर एक्टिव नहीं रहता हूँ। अभी मैं फ़िलहाल के लिए टेलीग्राम पर एक्टिव नहीं हूँ। मैं कैप्टन के रूम में एस दो लाइन को दिया हूँ और वाइस कैप्टन के रूम में इम्पोर्टेंट वाइस कैप्टन के खातून को दे सकता हूँ या वाइस कैप्टन एस डेल को दे सकता हूँ। उससे ज़्यादा मैं यहाँ पर वाइस कैप्टन इसे भी ट्राई कर सकता हूँ। अगर आप उतना रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, मेरे इतना रिस्क आप नहीं लेना चाहते हैं तो कैप्टन इसे ट्राई कीजिएगा और वाइस कैप्टन इसे ट्राई कीजिएगा या वाइस कैप्टन इसे ट्राई कर लीजिएगा। मैं अभी के लिए मैं बहुत रिस्क लेता हूँ, जितना मेरे हिसाब से रिस्क लेना चाहिए मैं उतना लेता हूँ। कैप्टन इसे दिया हूँ और मैं कैप्टन देता हूँ से तो वाइस कैप्टन पर रिस्क लेता हूँ। अगर मैं वाइस कैप्टन देता हूँ तो कैप्टन पर रिस्क लेता हूँ। वाइस कैप्टन मैं इसे दिया हूँ। इसे देने के बाद देखिए आ मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहता है।
मैं सेव करता हूँ। सेव करने के बाद देखिए मेरा टीम का प्रीव्यू फ़िलहाल के लिए किस तरह से रहता है। देखिए मैं क्लिक किया हूँ और मेरा ये जो है मेरे डेमो है, कॉपी मेरे टीम को नहीं करना। ये ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम मैं बनाता हूँ। रिक्सी का मतलब होता है या तो कभी आपको डूबेगा या तो आपको 10% या 20% प्रॉफिट देकर जाएगा। देखिए एक बार और से देख लीजिए, आपको यहाँ पर कैप्टन और वाइस कैप्टन ऑलराउंडर में से किसी को ट्राई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बॉलर में से 3 बॉलर है जो अच्छे खासे बैट्समैन है, अच्छे खासे कैप्टन और वाइस कैप्टन के रूप में पिक रहने वाला है। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।